हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar सात सौ छियासी में। व्यूअर्स, आज की TAROT CARD READING में हम देखने की कोशिश करेंगे अगर कोई इंसान आपके दिल दिमाग में है और आप जानना चाहते हैं उस इंसान के बारे में कि वो पहले आपके बारे में क्या सोचते थे और क्या था उस इंसान के दिल में आपके लिए और अब वो इंसान आपके बारे में क्या सोचते हैं, तो आज की रीडिंग का टॉपिक यही रहेगा। आज हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं। ओके व्यूअर्स, जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपको बता दूँ ये रीडिंग जनरल है, कलेक्टिव लेवल पर है, TIMELESS READING है और सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए male female, married unmarried सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। ओके, हमने यहाँ आपके लिए कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं। हमारे पास कार्ड्स आए हैं the magician, wheel of fortune, six of swords and the moon. Okay viewers, और अगर हम यहाँ पर साइंस की बात करें कि यहाँ पर कौन कौन से साइन हैं, तो यहाँ पर हमारे पास आ गया है the magician का कार्ड और यहाँ पर सारे ही एलिमेंट्स अवेलेबल हैं, इसलिए ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए रहने वाली है। ओके व्यूअर्स, यहाँ पर अगर हम नंबर्स की बात करें तो यहाँ पर एक नंबर, दस नंबर, छः नंबर, अट्ठारह नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये आपकी बर्थ डेट्स हो सकती हैं, बर्थ मंथ हो सकते हैं, या फिर कहीं ना कहीं ये नंबर्स आपके लिए लकी हो सकते हैं, या फिर कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है इन डेट्स में, इन मंथ्स में। खासकर एक नंबर आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नज़र आ रहा है। यहाँ पर कोई ना कोई ऐसी चीज़ भी आपके भाग्य से आपको मिल सकती है जो आप काफ़ी टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे हैं, वो मैनिफेस्टेशन आपका वर्क कर रहा है और कोई विश है अगर आपकी तो वो बहुत जल्द पूरी हो सकती है। ये चीज़ भी यहाँ नज़र आ रही है। ओके व्यूअर्स, तो अब बात करते हैं आपके पर्सन की सोच की कि पहले आपको लेकर आपके पर्सन की सोच क्या थी जब आप इस पर्सन से मिले थे या आप इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप में थे। तो यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन ने आपसे मूव ऑन बहुत जल्दी किया होगा। इस पर्सन ने आपको ज़्यादा जानने समझने का मौका भी नहीं दिया और ये आपसे मूव ऑन कर गए हैं। कोई ना कोई ऐसी सिचुएशन, कोई ना कोई ऐसी प्रॉब्लम इस पर्सन के जीवन में थी जिसकी वजह से इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि अपना शहर, अपनी कंट्री छोड़कर जाना पड़ा है। ये चीज़ यहाँ नज़र आ रही है। और जो कुछ भी अब तक होता रहा है ना, इस पर्सन को भाग्य पर बिलीव है कि अगर इस पर्सन के जीवन में आपका साथ लिखा है तो कभी ना कभी ये पर्सन आपसे फिर से टकराएंगे, फिर से आप दोनों की मुलाकात होगी और ये चीज़ यहाँ नज़र भी आ रही है। इससे पहले कि ये पर्सन आपको अपने दिल की कोई बात बता पाते या आपके दिल की कोई बात सुन पाते ना, इससे पहले ही पर्सन मूव ऑन कर गया है। और मूव ऑन करने का एक रीज़न और भी हो सकता है। यहाँ पर ये पर्सन किस्मत को बहुत मानते हैं, डेस्टिनी को बहुत मानते हैं। ये पर्सन बहुत सारी चीज़ों को ना डेस्टिनी पर ही छोड़ देते हैं, किस्मत पर ही छोड़ देते हैं। और इस पर्सन की सोच कुछ इस तरह की है कि जो होना होगा किस्मत से हो जाएगा और इसीलिए इस पर्सन ने आपके इनके रिश्तों को भी किस्मत के सहारे ही छोड़ दिया है। और यहाँ पर आप दोनों की सोच एक दूसरे से मैच नहीं की है। जितना आपका पर्सन किस्मत को मानता है उतना ही आप एक्शन लेने में विश्वास रखते हैं।
आप मानते हैं किस्मत को, बट आप ये भी मानते हैं कि अगर हम एफर्ट्स ही नहीं डालेंगे किसी काम को करने में, किसी को पाने के लिए, और अपनी चाहत का इजहार ही नहीं करेंगे तो वो कैसे जान पाएगा हमारे दिल की बात। क्योंकि जो कुछ भी दिल में है कोई दूसरा इंसान तो नहीं जान सकता हमारे सिवा। ऐसा ही आपका मानना है। आप चाहते हैं कि आपका पर्सन आपको बताता अपने दिल की बात, आपके दिल की बात सुनता, और ये चीज़ आज भी आपके दिल को बहुत हर्ट करती है, बहुत दुखता है आपका दिल ये सोचकर ही कि वो बिना कुछ कहे, बिना कुछ सुने ही आपकी ज़िंदगी से चले गए हैं, आपसे पूरी तरह से रिश्ता ख़त्म करके चले गए हैं। आज भी आप बहुत ज़्यादा दुखी हैं इस बात से। ये चीज़ भी यहाँ नज़र आ रही है। आपके पर्सन के दिल में आपके लिए फीलिंग्स थी, प्यार था, और ये प्यार, ये फीलिंग्स इस पर्सन ने उस वक्त महसूस नहीं की थी जब ये आपके साथ में थे। जिस रिश्ते में ये पर्सन थे ना, उस वक्त इस पर्सन को इस रिश्ते से ज़्यादा कुछ और ही इम्पॉर्टेंट लग रहा था, और जो चीज़ इस पर्सन के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट थी इस पर्सन ने उसे पाया। तो यहाँ पर ये चीज़ नज़र आ रही है कि आपका पर्सन पहले अपने दिल में आपके लिए फीलिंग्स लिए हुए था, इस पर्सन के दिल में आपके लिए प्यार था, बट इस पर्सन ने ज़्यादा शो करने के बजाय कुछ और ही करना ज़्यादा ज़रूरी समझा। तो यहाँ पर ये चीज़ नज़र आ रही है। पहले आपके पर्सन की सोच आपको लेकर कुछ इस तरह की थी और अब इस पर्सन के दिल में आपके लिए जो फीलिंग्स हैं ना, वो बहुत ज़्यादा ऐसी हैं कि ये पर्सन पछता रहे हैं। पहले जो कुछ भी हो चुका ना, इस पर्सन को पछताने के लिए मजबूर कर रहा है, क्योंकि ये पर्सन अब जब आपसे दूर है ना, तो आपकी इम्पोर्टेंस इस पर्सन को समझ में आ रही है। अब ये पर्सन काफ़ी इमोशनल भी है और डिस्टेंस पर भी लग रहा है ये पर्सन, आप दोनों का ये रिश्ता अब इस वक्त ना लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में कन्वर्ट हो चुका है। तो आप दोनों चाह कर भी एक दूसरे से शायद नहीं मिल पाते हैं, आपकी बात नहीं हो पाती है। और ये पर्सन अब ऐसा भी महसूस करते हैं कि पता नहीं कब, कितने साल लग जाएं, कितना वक्त लग जाए इस पर्सन को रिटर्न आने में। तो इसलिए भी ये पर्सन आपसे कांटेक्ट करने की हिम्मत नहीं कर पाते हैं और अपने ही इमोशंस को अपने दिल में, अपनी फीलिंग्स को अपने दिल में छुपाए बैठे हैं। क्योंकि यहाँ पर हमारे पास सिक्स ऑफ सोर्ड्स के साथ साथ the moon का कार्ड आया है। तो देख रहे हैं ना व्यूअर्स कि ये पर्सन कितना ज़्यादा इमोशनल होता है, ख़ासकर रात के वक्त में ये पर्सन बहुत ज़्यादा तन्हा और अकेलापन फील करते हैं। और जैसे जैसे दिन तो इस पर्सन का गुजर जाता है, बट इस पर्सन की रातें नहीं गुजर रही हैं। आज भी ये पर्सन आपके साथ बिताए हुए वक्त को याद करते हैं और जितना आप इस पर्सन को याद करते हैं, सोचते हैं इस पर्सन के बारे में, उतना ही ये पर्सन भी आपको याद करते हैं, मिस करते हैं, आपके बारे में सोचते हैं। और जितनी क्लोजनेस इस पर्सन की आपके साथ में थी, जितना ये पर्सन आपके दिल के करीब था, आप इस पर्सन के दिल के करीब थे, उतना आज भी कोई इस पर्सन के दिल के करीब नहीं आ पाया है। इस पर्सन को और इस पर्सन के दिल को छू कर ही बस निकल गए हैं। आपने जो घर इस पर्सन के दिल में बनाया है, इस पर्सन की यादों का आप हिस्सा बनकर रह गए हैं। तो ये पर्सन इसलिए भी आपको बहुत मिस करते हैं क्योंकि आपकी तरह कोई भी इस पर्सन को अब तक वो रिस्पेक्ट, वो प्यार नहीं दे सका है जो आपने इस पर्सन को दी थी, या फिर जो भी अटैचमेंट आपके साथ इस पर्सन का था वो ये पर्सन किसी और के साथ में महसूस नहीं कर पाते हैं।
या फिर ये भी कह सकते हैं कि इस पर्सन ने इतना मौका ही नहीं दिया किसी इंसान को अपने पास आने का, अपने करीब आने का। तो इस पर्सन के दिल में आज आप हैं, बट इस पर्सन को ये भी पता है कि इस पर्सन का रिटर्न आना, लौट कर इस पर्सन का आपकी ज़िंदगी में आना मुश्किल है, इसलिए भी ये पर्सन आपसे कांटेक्ट नहीं करते, आपसे दूरी बनाकर रखते हैं। ये डिस्टेंस इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि इस पर्सन को बहुत अच्छे से पता है कि आप भी वो एक ऐसे इंसान हैं जो इस पर्सन को मिस तो करते होंगे, याद भी करते होंगे, बट कहीं ना कहीं आपके दिल में एक कसक है कि इस पर्सन ने आपके साथ में जो किया वो सही नहीं किया, इसलिए आप भी कहीं ना कहीं इस पर्सन से नाराज़ हैं, इसलिए भी ये पर्सन आपसे दूरी बनाए ही रखते हैं। इस पर्सन को पता है कि गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं आ सकता, भले ही आप कितना भी मिस करते हो एक दूसरे को, बट उस वक्त को आप वापस नहीं ला सकते। जो गुजर गया वो गुजर गया, अब जो आने वाला है वो एक नया कल है, नया सवेरा है। तो ये पर्सन को इस बात का एहसास है, इसलिए ये पर्सन ना अब चाह कर भी आपकी लाइफ में रिटर्न नहीं आ सकते हैं, ऐसा इस पर्सन को फील होता है। और अब जो ये पर्सन अपने दिल में आपके लिए फीलिंग्स लिए बैठे हैं वो यही है कि आप अपनी ज़िंदगी में खुश रहें और ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में खुश रहें, आप खुशियों को मैनिफेस्ट करते रहें और ये पर्सन भी अपनी ज़िंदगी में खुशियों को पा सकें। क्योंकि यहाँ पर the magician का कार्ड आया है, आप दोनों एक दूसरे को मैनिफेस्ट कर रहे हैं और एक दूसरे की खुशी चाहते हैं, ऐसा ही आपका पर्सन भी आपकी खुशी चाहता है। ओके व्यूअर्स, ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप अपनी पसंद की वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। ओके व्यूअर्स, मैं मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Love you all.